हुआ हलो दोस्तो सुआ फोलोगत हमारे न्यू बend phi में तो कैसा है आप लोग आशा करता हूं है ऑर लोग सौस्थ होंगे और मस्थ तो दोस्तो अभी शाम का टाइम है अभी हम करें दॉस्तो अगर हमारे चैनल पे नयहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कि ले बने रहिए हमारे वीडियो में लास्ट तक अब हम आयां अपने खी तरफ घऊमने के लिए और देखिये दोस्तो अभी शाम का टाइम है हमारे तरह मौस्म जैसा कि साम का टाइम है और थिर पहले बारिष कुई है इसके रोटन दोस्तो अभी यह दखिए हमारा मकई का खेत किलकुल तेयार धिम शिज उसक्त Unfortunately मैं यूजे बहुत पसंद है धैजिक है किकी है किक के पड़े डोस्तो है अच्छा हमको सिखा रिया है अच्छा मगाई बिल्कुल तयार है रेडी है आपको दिखाते हैं मगाई यह यह देखे दोस्तों देखे बिल्कुल रेडी है खाने लाइक है तयार है अच्यूंब कर दोष्तों का जो मुझा है ना गहत्ति Б 110 यह शहर में मिलने ओला नहीं है दोस्तों गवार्व को अच्छा का जो मज़ए हैना रिखित कृष्तों मेहार ही जाएगा और कभी मिल जाएगा और दोस्तो मैं दो दिन से वीडियो नहीं बना रहा था, क्योंकि आपने पिछले वीडियो में देखा हुआ, मैं कॉलिस्वरी गया हुआ था, तो कॉलिस्वरी से आने का बाद मेरा तबियत खराब हो गया था दोस्तो, बहुत जोर से बुखार हो गया था, तो इसे के कारण म आज मैं आया हूँ वीडियो बनाने के लिए अपने खेर तरफ तो दोस्तों हम आप लोग के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग प्लीज सपोर्ट करिए और जितना से ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करेगा उतना हमें वीडीयो बनाने में भी मन लगए तो दोस्तों आप लोग प्लीज सपोर्ट करिए ये देखे दोस्तो सूरज डूब रहा है सामका टाइम धोस्तों कितना मस्त नजा रहा है सीम दोस्तों यह देखिए कि मस्त लग रहा है वादल में सूर्ज ई डूबा हुआ है कि मताई मत लग हो दोस्तों आप दक सकते हैं कि ममस्त नजा रहा है सर ये सब और दोस्तों यह रहा हमारा गौँ यह देखिए यह हमारा गौँ है पिल्कुल हरा भरा गौँ है चार तुरफ हर्याली हर्याली है मस्त वादियां है और दोस्तों चार तरफ मकई लगा हुआ है आप देख सकते हैं यह हमारा खेत रहा और देखिए दोस्तों यह खेत भी मेरा है इसमें फुलगोवी लगा हुआ है तो दोस्तों साम का टाइम हो गया है और सूर्ज भगवान भी बादल में छिप गये हैं अधेरा होने को है तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं पे इंट करते हैं अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों मैं जरूर सेयर करें तो दोस्तों आप लोग प्लीज सपोर्ट भी करें जितना ज्यादा से ज्यादा झाल